Why is Kuwaiti dinar the most expensive currency in the world?
How did the price of one dinar become 300 rupees?
Kuwaiti dinar is more expensive than dollar.
दोस्तों, आज भले ही इंडियन रुपीस की कीमत dollar के मुकाबले गिरती जा रही है, लेकिन आज भी दुनिया भर की सबसे महंगी करेंसी में dollar का नाम नहीं आता है और ना ही ब्रिटिश पाउंड का, बल्कि इसमें एक ऐसे छोटे सी करेंसी का नाम आता है जिसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि आज से पाँच छह दशक पहले तक वहां पर भारत के बनाए गए नोटों यानी कि इंडियन करेंसी का इस्तेमाल होता था। तो ऐसा क्या हुआ उस देश में कि उसकी करेंसी आज दुनिया की सबसे महंगी करेंसी बन गई और आज के समय में उस देश की करेंसी को टच कर पाना इंडियन रुपीस की बस की बात है ही नहीं। दोस्तों, इस देश का नाम है Kuwait और वहां की करेंसी का नाम है कुवैती दिनार। और आपको बता दें कि आज के समय में एक कुवैती दिनार की कीमत करीब 270 इंडियन रुपीस के बराबर है। लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ, कैसे उस देश की करेंसी ने खुद को इतना मजबूत बना लिया है, इसे समझने के लिए आइए थोड़ा Kuwait के इतिहास पर हम नजर डालें। Kuwait गल्फ कंट्रीज में शामिल होने वाला एक ऐसा देश है जिसके पास आज के समय में कतर के बाद दूसरा सबसे बड़ा ऑयल रिजर्व मौजूद है और इसी ऑयल इंडस्ट्री के दम पर छोटा सा Kuwait दुनिया के सबसे अमीर देशों की लिस्ट में शामिल है। लेकिन ऐसा लगभग 50 साल पहले ही शुरू हुआ है। तो 1763 से लेकर 1961 तक Kuwait पर ब्रिटिश राज्य का ही अधिकार था। इसलिए मानना था कि इस छोटे से देश के लिए जहां की इकॉनमी बिल्कुल भी डेवलप नहीं है, उसके लिए एक नई करेंसी को ईजाद करना बेवकूफी होगी। इसलिए ब्रिटिश ने 20वीं सदी की शुरुआत में भारत के लिए डिजाइन करने वाले आरबीआई को ही वहां की करेंसी के लिए भी जिम्मेदार बना दिया था, जिससे वहां पर इंडियन रुपीज में ही लेन देन हुआ करता था। जिसके बाद 1919 से 1920 में Kuwait नजद वॉर के चलते सऊदी अरब ने Kuwait के साथ व्यापार पर रोक लगा दी थी। ये रोक 1923 से 1937 तक रही। इसके बाद 1937 ट्रेड प्रतिबंध हटने के बाद अमेरिकी ब्रिटिश Kuwait ऑयल कंपनी ने बड़े तेल रिजर्व की खोज की। हालांकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के चलते यहाँ तेल की खुदाई में देरी हुई। जंग खत्म होने के कुछ साल बाद यहाँ आखिरकार तेल को निकालने का सिलसिला शुरू हुआ। 1950 के दशक तक लगभग सभी वित्तीय लेन देन के लिए संयुक्त अरब अमीरात, Kuwait, बहरीन, ओमान और कतर में भारतीय रुपए का इस्तेमाल किया जाता था। यानी कि यह व्यवस्था अंग्रेजों के भारत छोड़ने के बाद भी जारी रही, क्योंकि उन्नीस में भारत के आजाद होने के बाद भी भारत में इन गल्फ कंट्रीज को यही परमिशन दे दी थी कि वह इंडियन रुपीस का इस्तेमाल अपनी करेंसी के तौर पर कर सकते थे। जैसे कि आपको बताया था कि Kuwait में ऑयल रिजर्व की खोज 1930 में ही हो गई थी, लेकिन उस समय उस इंडस्ट्री का कोई बूम न हो पाने के कारण उनकी इकॉनमी बिल्कुल सिकुड़ी हुई थी। भारत की आजादी के बाद Kuwait में इंडियन रुपीस का इस्तेमाल किया जाता रहा, लेकिन इस्तेमाल भारत सरकार को बंद करना पड़ा क्योंकि इन गल्फ कंट्रीज की तरफ से भारत की इकॉनमी को इस करेंसी के बल पर नुकसान पहुंचाया जा रहा था। ये वो दौर था जब खाड़ी देशों में तेल की खोज चल रही थी, लेकिन उसका बिजनेस बड़ा नहीं हुआ था। तब वहां सोना सस्ता मिलता था, इसलिए तस्कर वहां से सस्ते में सोना खरीदकर भारत में महंगे दामों में बेचते थे और उस सोने की कीमत को इंडियन रुपीस में अपने साथ लेकर वो अपने देश जाते थे। अधिक मुनाफा कमाकर वह और अधिक सोना खरीदते थे, जिससे भारत की करेंसी लगातार भारत के बाहर जाने लगी, जिससे कि इकॉनमी को अच्छा खासा नुकसान झेलना पड़ रहा था। आपको बता दें कि न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक उन्नीस के पहले नौ महीनों में स्मगलिंग के सोने के बदलते भारत से करीब उनहत्तर दशमलव तीन मिलियन dollar गल्फ देशों में गए थे। यही वजह थी कि भारत के सिस्टम में बदलाव किया गया और खाड़ी देशों के लिए अलग करेंसी छापने का फैसला किया गया, जिसके बाद सामने आया गल्फ रुपीस। एक मई उन्नीस सौ उनसठ को भारत के राष्ट्रपति की सहमति से भारतीय संसद के दोनों संसदों ने एक बिल पारित कर पर्शियन गल्फ देशों के लिए अलग रुपया जारी करने का फैसला ले लिया। उस करेंसी को एक्सटर्नल रुपीस या गल्फ rupee नाम दिया गया। ये गल्फ रुपीस अपनी वैल्यू में इंडियन रुपीस के मुकाबले बराबर थे। बस इनमें अंतर इतना था कि यह भारत में इस्तेमाल करने के लिए अलाउड नहीं थे। इनका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ Kuwait या उसके जैसे देशों में किया जा सकता था। यहाँ तक कि भारत सरकार मक्का और मदीना जाने वाले तीर्थ यात्रियों के लिए भी विशेष हज नोट भी जारी कर चुकी थी। 10 और 100 डिनोमिनेशन के नोटों के फ्रंट एंड पर हज लिखा होता था। उन्हें सामान्य रुपए के नोटों से अलग करने का एक और तरीका सीरियल नंबर था, जो एच ए अक्षरों के साथ शुरू होता था। इस तरह से भारत ने अपने यहाँ से अपनी करेंसी को Kuwait और गल्फ कंट्रीज जाने से रोक दिया, जिससे स्मगलिंग पर काफी हद तक रोक लग गई। लेकिन फिर आता है साल उन्नीस सौ इकसठ, जब Kuwait ब्रिटिश राज से आजाद हो गया और शेख अब्दुल्ला अल सलीम अल सबा यहाँ के शाह बन गए। लेकिन Kuwait के साथ सबसे ज्यादा अच्छा यह हुआ कि उन्नीस सौ तिरसठ में ही इस देश का संविधान भी बनकर तैयार हो गया और Kuwait गल्फ कंट्रीज में सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाला देश बन गया, जिसके बाद देश में ड्राफ्ट किए गए। संविधान के तहत उन्नीस सौ तिरसठ में यहाँ पहला पार्लियामेंट्री इलेक्शन भी हुआ। देखते ही देखते 1960 से 1970 के बीच में ये रीजन का सबसे डेवलप्ड देश बन गया और इसी समय पर Kuwait ने पहली बार अपनी करेंसी लॉन्च करते हुए उसकी कीमत एक Dinar के बराबर तेरह दशमलव तीन तीन रुपए रखी। इसी के साथ दुनिया के सबसे अमीर करेंसी यानी कि kuwait Dinar की कहानी शुरू हुई। अब इसी कहानी के साथ आपको हम बता दें कि उन्नीस सौ छियासठ में ही भारत की तरफ से जारी किए जाने वाली गल्फ कंट्रीज को बंद और वहां के सारे देशों ने अपनी अपनी नई करेंसी लॉन्च कर ली, जिसकी दो प्रमुख वजह थी। पहली यह कि 60 से 70 के दशक में ऑयल इंडस्ट्री का बूम इतनी तेजी से बढ़ा कि इन देशों के पास अमीर होने के अलावा और कोई ऑप्शन बचा ही नहीं, जिसके बाद उन्होंने अपनी करेंसी को लॉन्च करना ही सही समझा। इसके अलावा दूसरा सबसे बड़ा कारण यह था कि भारत ने अपनी करेंसी को डीवैल्यू करते हुए उसकी कीमत घटा दी थी, क्योंकि 60 के दशक में ही भारत ने दो युद्ध कर लिए थे, जिससे उसकी इकोनॉमी की हालत खराब होती चली गई थी और करेंसी को डीवैल्यू करना ग्रोथ के लिए जरूरी हो गया था। ऐसे में ये डीवैल्यू गल्फ कंट्रीज को नुकसान पहुंचा देता, इसलिए उन्नीस सौ छियासठ में गल्फ रुपीस का काम तमाम हो गया। जिसके बाद जब 70 का दशक आया तो Kuwait ने अपनी करेंसी को रिफॉर्म करते हुए एक और नई कोशिश की और 1975 में Dinar को फिक्स exchange rate पर तय किया गया। लेकिन यह फिक्स exchange rate किसी एक करेंसी के साथ फिक्स नहीं किया गया था, बल्कि बास्केट ऑफ करेंसीज के साथ इसके वैल्यू को फिक्स कर दिया गया था, जिसमें dollar प्रमुख था। अब ये फिक्स exchange rate क्या है, इसे समझने के लिए पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि कोई भी करेंसी अपनी वैल्यू कैसे डिसाइड करती है। इसके लिए दो तरीके की exchange rate अपनाए जाते हैं, जिसमें पहला होता है फिक्स exchange rate, जिसमें कोई करेंसी किसी दूसरे देश की करेंसी के साथ अपनी वैल्यू को एक बार फिक्स कर लेती है और फिर उसी करेंसी की बढ़ती वैल्यू या घटती वैल्यू के साथ नई करेंसीज की वैल्यू घटती या बढ़ती रहती है। जैसे कि मान लीजिए कि अगर इंडियन करेंसी dollar के हिसाब से फिक्स कर दी जाए तो dollar की घटती और बढ़ती कीमत के हिसाब से ही इंडियन करेंसी की वैल्यू तय होगी। लेकिन ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, क्योंकि भारत दूसरे तरीके के exchange rate में बिलीव करता है। दूसरे तरीके के exchange rate को floating exchange rate कहते हैं, जिसमें किसी करेंसी की वैल्यू पर दुनिया भर की इकॉनमी में होने वाली उथल-पुथल और मार्केट वैल्यू से सीधे तौर पर फर्क पड़ता है, जिसके बाद उसकी वैल्यू उसी के हिसाब से घटती और बढ़ती रहती है। आपको बता दें कि 1990 से पहले भारत की करेंसी भी फिक्स exchange rate पर ही काम करती थी, लेकिन 90 के दशक में जब भारत में लिबरलाइजेशन हुआ तो उसे floating exchange rate पर तय किया गया और आज भी वही exchange rate के तहत काम करती है। लेकिन आज हम यहाँ भारत नहीं बल्कि Kuwait की करेंसी की बात कर रहे हैं। तो आपको बता दें कि Kuwait की करेंसी एक बास्केट ऑफ करेंसी के साथ फिक्स्ड है, जिसमें dollar, पाउंड, रुपीस जैसे करेंसी के साथ उसकी वैल्यू को फिक्स किया गया है। वैसे फिक्स्ड exchange rate के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यह होती है कि अगर किसी देश को किसी तरह की इकोनॉमिक क्राइसिस होती है तो सामने वाला देश जिसकी करेंसी दूसरे देश की करेंसी पर डिपेंड करती है, उसे भी वो क्राइसिस झेलनी पड़ती है और उसके पैसे की वैल्यू कम होती जाती है। लेकिन Kuwait के साथ ऐसा नहीं होता है, जिसके कुछ कारण अगर आपको बताएं तो उसमें सबसे बड़ा कारण यही है कि Kuwait के पास बहुत ही बड़ी मात्रा में forex रिजर्व मौजूद है। ऐसे में अगर किसी देश के साथ वहां पर कोई इकोनॉमिक क्राइसिस होती है तो Kuwait इन forex रिजर्व का इस्तेमाल करके अपनी करेंसी को संभाल लेगा। Kuwait की इकोनॉमी एक तरह से ऑयल बेस्ड इकोनॉमी है। ऐसे में अगर वो अपनी करेंसी की वैल्यू को floating exchange rate पर कर देते हैं तो दुनिया भर में तेल की घटती बढ़ती कीमतों के साथ ही उनकी करेंसी भी रोज घटती बढ़ती रहेगी, जिससे वह कभी भी स्टेबल नहीं रह पाएंगे। इसलिए उन्होंने अपनी करेंसी को फिक्स्ड exchange rate पर रखा हुआ है। वहां की करेंसी के महंगे होने का सबसे बड़े कारण पर अगर नजर डालें तो Kuwait सिर्फ और सिर्फ दुनिया भर में अपने तेल को एक्सपोर्ट करने का ही सबसे बड़ा बिजनेस करता है, जिससे उसकी करेंसी किसी और देश में जाने के बजाय dollar और दूसरे करेंसी उसके देश में आती है, जिससे उनका forex रिजर्व ज्यादा मजबूत होता जाता है और उनकी करेंसी मजबूत होती जाती है। इसलिए किसी भी देश की करेंसी का महंगा होना इस बात पर डिसाइड होता है कि उस देश की तरफ से विदेशों में कितना एक्सपोर्ट किया जाता है। लेकिन भारत के साथ ऐसा नहीं है और भारत बड़ी मात्रा में अपने देश में इंपोर्ट को बढ़ावा देता है, जिससे उसका forex रिजर्व लगातार कम होता जा रहा है और रुपए की कीमत बाकी देशों की करेंसी की कीमत में गिरती जा रही है। लेकिन यहाँ पर एक बात आप जरूर समझ लें कि आज भले ही Dinar दुनिया की सबसे महंगी करेंसी हो, लेकिन इससे यह बात डिसाइड नहीं होती है कि Kuwait की इकॉनमी दुनिया की सबसे मजबूत और सबसे डेवलप इकॉनमी है। इस बात को समझने के लिए आइए आपको एक और बात समझनी है कि महंगी करेंसी और मजबूत करेंसी में क्या फर्क होता है। दोस्तों, ये बात तो बिल्कुल साफ है कि आज के समय में kuwait Dinar सबसे महंगी करेंसी है, लेकिन अगर हम बात करें इनकी स्टेबिलिटी की तो ये स्टेबल करेंसी नहीं है, ये dollar से पेजेड है। पेजेड पेजेड करना मतलब एक तरह से खूंटे से बांध देना, मतलब कि उस करेंसी को किसी करेंसी के साथ बांधकर एक रेट निर्धारित कर देना।
अब इसका कारण क्या है? एक तो ये देश काफी छोटे हैं, यानी इनकी करेंसी दुनिया पर कोई प्रभाव नहीं डाल पाएगी। दूसरा, ये खुद dollar से पेजेट यानी dollar के खूंटे से बंधे होते हैं, जिससे इनकी कोई स्पेसिफिक वैल्यू नहीं बनती, यानी dollar के हिसाब से इनकी वैल्यू तय होती है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि वो लोग डच डिजीम नाम के इकोनॉमिक फिनोमिनान से बच सकें। ये कोई रोग या बीमारी नहीं है, बल्कि जब किसी देश की करेंसी मजबूत होती है तो ये उस वजह से देश के आर्थिक नुकसान को बताता है। खैर, कुवैती दिनार के महंगे होने की एक वजह यह है कि वहां के नेचुरल रिजर्व की वजह से वो करेंसी डिमांड में है, जिस वजह से ये महंगी है। लेकिन कल को वो सामान यानी कि तेल खत्म हो जाएगा तो वो करेंसी की वैल्यू औंधे मुंह गिर जाएगी। यानी कि जब अरब देश से तेल खत्म हो जाएगा तो बिना पेट्रोल के उनका क्या होगा। कुवैती दिनार की वैल्यू लगभग दो सौ पचहत्तर रुपए है। उन्नीस सौ इकसठ में जब कुवैती दिनार निकला था तो उसी समय उसकी वैल्यू तीन दशमलव तीन शून्य अमेरिकी dollar थी और आज भी उसकी वैल्यू इतनी ही है, यानी ये उसी तरह चला आ रहा है। अभी dollar की वैल्यू से ही इसका डिटर्मिनेशन होता है। अगर हम बात करें बहरीन दिनार की तो उसकी वैल्यू लगभग दो सौ उन्नीस रुपए है। शुरू में जब इसे निकाला गया था तो ये पाउंड स्टर्लिंग से फिक्स थी, यानी उस समय ये डिसाइड की जाती थी। उस समय बहरीन दिनार और ब्रिटिश पाउंड का लगभग एक ही वैल्यू था, लेकिन तेल के बराबर एक्सपोर्ट करने से बहरीन दिनार महंगा होता चला गया। हालांकि बाद में इसको dollar से फिक्स किया गया। अभी भी वर्तमान स्थिति में बहरीन दिनार को आईएमएफ के एसडीआर यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट के साथ फिक्स कर दिया है, जिसके तहत एक बहरीन दिनार की कीमत जो रखी गई है वो एक बहरीन दिनार दो दशमलव छह पांच US dollar है। खैर, ये तो हो गई दिनार के महंगे होने के पीछे खोखलेपन की कहानी। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर। तो आपको बता दें कि सबसे मजबूत करेंसी वही होती है जिसका ग्लोबली खूब डिमांड हो और वो करेंसी सारी दुनिया के इंटरनेशनल ट्रेड में इन्वॉल्व हो, यानी सारे देश उसी करेंसी में ट्रेड यानी व्यापार करते हो। वो जाना माना यानी पॉपुलर करेंसी हो जिस पर दुनिया का विश्वास हो, जिसको कहीं भी बदला जा सके। तो उसका एग्जाम्पल है अमेरिकी dollar. लेकिन क्या ये स्थिर है? बिल्कुल नहीं। 2008 में लेहमन ब्रदर बैंक बर्बाद हुआ था और dollar की ऐसी तैसी हो गई थी। 1973 में ब्रेटन वुड्स सिस्टम जो कोलैप्स हुआ और राष्ट्रपति ने सोने की कन्वर्टिबिलिटी पर हाथ खड़े कर दिए थे, जिसे हम निक्सन शॉक 1971 भी बोलते हैं। ब्रेटन वुड्स सिस्टम जो बर्बाद हुआ वो dollar के अस्थिरता की वजह से ही हुआ था। अब dollar भले ही आज कितना भी स्थिर हो, लेकिन समय आने पर इसकी कीमत भी गिर सकती है। अब दूसरा जो यूनिवर्सली एक्सपेक्टेड करेंसी की बात हो तो जापानीज येन है। पर वही बात है कि जापानीज येन की वैल्यू रुपए से भी गई गुजरी है, वो रुपए से भी सस्ता है। ऐसा जानबूझकर जापान रखता है क्योंकि करेंसी सस्ती होगी तो उसका व्यापार बढ़ेगा। आप ये समझिए कि सारी दुनिया में जापानी सामानों का बड़ा आया हुआ है और जापानी करेंसी की डिमांड हर देश करती है और जापान की इकॉनमी भारत से स्टेबल और बड़ी है, लेकिन उसकी वैल्यू बहुत कम है, इतना कि एक रुपए से भी कम है। एक जापानी येन शून्य दशमलव छह तीन रुपए के बराबर है, यानी एक जापानी येन तिरसठ पैसे के बराबर है। अब बहुत लोग पूछते हैं कि इसका कारण क्या है, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान यहाँ इन्फ्लेशन आ गया था, उस समय 360 येन एक US dollar के बराबर हो गया था। लेकिन इसकी फॉरेन मार्केट में डिमांड बहुत है और जापान एक लीडिंग इकोनॉमी है, इसीलिए इस करेंसी के इतना सस्ते होने के बावजूद भी यहाँ की इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है, जो कि एक प्राइम एग्जाम्पल है कि करेंसी की कीमत कम होने से भी इकोनॉमी बेहतर हो सकती है। ठीक उसी तरह जैसे चाइनीज युआन है, एक चाइनीज युआन 12 indian rupee, लेकिन चीनी सामान की मांग की वजह से ये एक वैल्यूएबल करेंसी है और पूरी दुनिया में इसका लेन देन होता है। अब अगर स्टेबिलिटी की बात करें तो जो अपनी स्टेबिलिटी के लिए मशहूर हो वो एक ही करेंसी है और वो है ब्रिटिश पाउंड। इसकी वैल्यू भी dollar से ज्यादा है और ये dollar से मजबूत भी है और स्टेबल भी है। इसी वजह से ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से बाहर हुआ था, जिसे ब्रेक्सिट कहते हैं। ये 31 जनवरी 2020 को आधिकारिक रूप से हुआ, जिसमें इंग्लैंड यूरोपियन यूनियन से बाहर हो गया, जिसका सबसे बड़ा कारण पाउंड ही था, क्योंकि इंग्लैंड यूरोजोन में नहीं जाना चाहता था। इंग्लैंड की इकोनॉमी बहुत स्थिर इकोनॉमी है, उसकी करेंसी यानी ब्रिटिश पाउंड बहुत स्थिर है, पर वही बात है, इसका इंटरनेशनल डिमांड dollar या जापानीज येन के मुकाबले कम है। इसी तरह सस्टेनेबिलिटी में यूरो है, जो ईयू यानी सारे यूरोपियन यूनियन की करेंसी है। ये स्थिर भी है, dollar से महंगी भी है, यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल भी है। इसकी डिमांड भी ज्यादा है क्योंकि ये सारे यूरोपियन यूनियन की करेंसी है। लेकिन यही बात है कि ये नई करेंसी है, इसको प्रूफ होने में समय लगेगा, इसलिए इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। अब आते हैं आखिरी पॉइंट पर, जो किसी करेंसी को मजबूत बनाने में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो आपको बता दें कि वो जो अपनी न्यूट्रलिटी के लिए जानी जाती है वो है जैसे स्विस फ्रैंक। स्विट्जरलैंड सन 1815 से ही पेरिस की ट्रीटी की वजह से युद्ध में भाग नहीं लिया और यहाँ शुरू से ही पैसों की कोई कमी नहीं रही है। इसी कारण स्विस बैंक में सारे देश के लोग पैसा जमा करने आते हैं, क्योंकि यहाँ की करेंसी काफी न्यूट्रल है। इस तरह से देखें तो किसी भी करेंसी को सबसे मजबूत तय करने के लिए कई तरीके के पैरामीटर से गुजरना पड़ता है, जैसे कि कोई dollar की तरह ग्लोबल ट्रेड में सबसे बड़ी करेंसी हो, जापान और चीन की करेंसी की तरह यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल हो, Dinar की तरह महंगी हो, ब्रिटिश पाउंड की तरह टेबल हो और स्विट्जरलैंड की फ्रैंक की तरह न्यूट्रल हो। अगर ये सब क्वालिटी किसी करेंसी में एक साथ देखने को मिलती है तो तभी उसे मजबूत या फिर सबसे मजबूत करेंसी कहा जाता है। तो आज के समय में क्या आपको किसी देश की करेंसी इन्हीं सभी पैरामीटर्स से गुजरती हुई नजर आती है? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।